Hello friends, welcome to my channel YummY Food with SaNa. तो आज मैं आपके साथ Bhel Puri की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, वो भी बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल में। Bhel Puri को बनाना बहुत ही आसान है, ये बहुत ही कम ingredients का इस्तेमाल करके बहुत ही झटपट तैयार हो जाती है। तो चलिए देखते हैं Bhel Puri की रेसिपी को। तो Bhel Puri बनाने के लिए आपको इन सभी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ मैंने दो कप मुरमुरा ले लिया है, इसे puffed rice भी कहते हैं। यहाँ मैंने दो उबले हुए आलू लिए हैं, इसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है। दस से बारह हमने पापड़ी ले लिए। ये मेरी घर की बनी हुई पापड़ी है, इसकी रेसिपी मेरे यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूँगी। सेव नमकीन, एक बारीक कटा हुआ टमाटर, एक बारीक कटा हुआ प्याज, आधा नींबू, एक कटोरी मीठी चटनी, एक कटोरी लहसुन और मिर्ची की चटनी, एक कटोरी हरी चटनी। इन तीनों चटनियों की रेसिपी मेरे यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूँगी। बारीक कटा हुआ हरा धनिया, chaat masala और नमक, Chana dal namkeen, ये देखिए ये आपको आसानी से बाज़ार में कहीं पे भी मिल जाएगा। भुने हुए चने और भुनी हुई मूंगफली। तो ये सभी ingredients आपको भेल बनाने के लिए लगेंगे। तो चलिए जल्दी से रेडी करते हैं हमारी चटपटी भेल। तो यहाँ मैंने एक बोल ले लिया है। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे हमारे मुरमुरे या फिर puffed rice. अब हम इसमें एक एक करके हमारे बाकी के ingredients डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे उबले बारीक कटे आलू। तकरीबन मैंने यहाँ चार बड़े चम्मच डाले हैं। आप अपनी चॉइस के हिसाब से इसमें डाल सकते हैं, कोई परफेक्ट मेजरमेंट की ज़रूरत नहीं है। तो अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए प्याज और साथ ही में हम इसमें डाल देंगे बारीक कटे हुए टमाटर। थोड़े से प्याज और टमाटर हम अलग से बचा के रख लेंगे बाद में सजाने के लिए। अब हम एक एक करके इसमें हमारी तीनों चटनी डालेंगे। तो सबसे पहले हम डालेंगे लहसुन और मिर्ची की चटनी। यहाँ मैं दो बड़े चम्मच चटनी इसमें डाल रही हूँ। इस चटनी से हमारी भेल में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, इसलिए मैं इसका ज़्यादा इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच हरी चटनी। हरी चटनी तीखी है, इसलिए मैं एक ही चम्मच डाल रही हूँ। तो अब हम इसमें हमारी खजूर और इमली की मीठी चटनी डालेंगे। तो यहाँ मैंने चार बड़े चम्मच मीठी चटनी इसमें डाल दी है। ये मेरे टेस्ट के अकॉर्डिंग है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चटनी कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, जितनी तीखी या मीठी आपको भेल चाहिए उसके हिसाब से। अब हम इसमें हमारे चाट मसाले और नमक का मिक्सचर स्प्रिंकल करेंगे। यहाँ मैं तकरीबन दो चुटकी या फिर आप कह सकते हैं क्वार्टर टीस्पून मैं डाल रही हूँ। अब हम इसमें भुने हुए चने डालेंगे। थोड़े से चने मैं गार्निश के लिए बचा ले रही हूँ। भुनी हुई मूंगफली भी हम इसमें डाल देंगे और थोड़ी सी गार्निश के लिए बचा लेंगे। अब हम इसमें Chana dal namkeen भी डाल देंगे। अब हम हमारी Bhel Puri में दो तीन पापड़ियों को ऐसे क्रश करके डाल देंगे।
अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, आधे नींबू का रस और आखिर में हम इसमें डालेंगे सेव नमकीन या फिर सेव भुजिया। ये बहुत ही ज़रूरी है, इससे हमारी भेल में बहुत ही अच्छा टेस्ट और फ्लेवर आता है। सभी चीज़ों को डालने के बाद हम हमारी भेल को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। भेल को आपको एकदम अच्छे से मिक्स करना है ताकि सारे ingredients और सारी चटनी भेल में अच्छे से मिल जाए और एक अच्छा सा फ्लेवर हमारी भेल को दे दे। तो हमारी भेल अभी बिल्कुल रेडी है, तो हम अभी इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो यहाँ मैंने एक प्लेट ले ली है और अब हम हमारी भेल को इस प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये देखिए हमारी भेल हमने डिश आउट कर ली है, करते हैं इसकी गार्निश। तो सबसे पहले मैं इस पर डालूँगी सेव, फिर हम इस पर डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, बारीक कटे प्याज और बारीक कटे टमाटर भी हम इस पर डाल देंगे। अब हम इसमें थोड़ी सी हमारी मीठी चटनी डाल देंगे, साथ में हम इसमें थोड़ी सी लहसुन और मिर्ची की चटनी भी डाल देंगे, थोड़ा सा Chana dal namkeen स्प्रिंकल कर देंगे, थोड़ी सी भुनी हुई मूंगफली भी हम इसमें डाल देंगे और आखिर में हम इस पर भुना हुआ चना डाल देंगे। और लास्ट में हम इसके साइड में रख देंगे ऐसे दो पूरी, क्योंकि हमने Bhel Puri बनाई है तो इसीलिए पूरी हम रख देंगे। तो ये देखिए हमारी Street Style Bhel Puri एकदम रेडी है।
तो लग रही है ना ये बिल्कुल बाज़ार जैसी Bhel Puri, सिर्फ दिखने में ही नहीं, ये खाने में भी बिल्कुल बाज़ार जैसी ही टेस्टी है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने घर में ही बिल्कुल बाज़ार जैसी Bhel Puri बना के रेडी कर ली है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही ईजी और सिंपल रेसिपी है। मुझे पूरा यकीन है आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो अगर आपको मेरी ये स्ट्रीट स्टाइल चटपटी Bhel Puri की रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरे इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, मेरे channel YummyFood with SaNa को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।